आज मैं आपको एक बहुत खुबसूरत फ्रिल वाली बाजू की डिजाइन बनाना बताऊंगी तो चले वीडियो स्टार्ट करते हैं तो यह देखिए हमने अपने कपड़े में से यह पट्टी कट करके लिया हुआ है इसकी चोड़ाई है डबल में दो इंच है और शिंगल में चारी इंच है ठीक है अब इसी से हम यह फ्रिल बनाना बताएंगे और हमने इसको डेल इंच पर रेडी करना है इसलिए हमने यह दो इंच लिया है आदा इंच हमारी सिलाई में चली जाएगी इसलिए हमने यह दो इंच लिया हुआ है तो चलिए हम सिल्के दिखाते कैसे बनाएंगे इसको तो यह देखिए हमने पूरे में ऐसे कची सिलाई लगा लिया है अब हम यहां पर इस पे ऐसे प्लेटे बनाएंगे ठीक है ऐसे चोटी चोटी प्लेटे बनाएंगे तो इधर राएंगे जाल के दिखाते हुआ झाल तो यह देखिए हमारी डिजाइन बनके रडी हो चुकी है अब हम इसको बाजू में जोड़ेंगे तो चलिंगे बाजू में जोड़के दिखाते हूं तो यह दिखिए यह हमारी सीधी साइड है और यह हमने जो भी क्रिल तयार करा है यह हमारी यह वाला साइड हमने सीधा साइड है हमारा यह और यह हमारा उठा साइड है और यहाँ पर रखेंगे इसको यहाँ पर रखेंगे और आदा आदा इंच का छोड़ते हुए सिलाई ल गांगी गांगी तो यह देखिए मारा सिल्क रेडी हो गया अब हम एक बार इसको नाफ नेकिया तो यह देखिए हमारा विल्कुल डेडिंस पहर है अर मं क्या करेंगी यहाँ पर ग्रकर रहा हैं यहां से मिसको कट करके निकालेंगे तो किसा साब से यहां डगांगे सिलाय में लगाएंगे से यह पुती हमाद जो पाफोलख कुछे 어떤 गीस में लाः तार पीटिक में odsas a lie नगान किसे बधाएंगे कमदब कर्कें स्अाइगे यह देखिए हमारी डिजाइन कुछ उस तरीके से उतना उभर के नहीं दिख रही है बट ऐसे जब पहनेंगे तो बाज उपर साइड से देखने में ऐसे दिखेगी और यह बहुत ही खुप्शुरत दिखेगी जुकि यह कपड़ा से होने की वज़े से और लाइनिंग वाला क अपड़ा होने की वज़े से यह डिजाइन उपर की साइड से उतना उभर के नहीं दिख रही है बट साइड सी जब नीचे की साइड से देख रहे हैं तो यह बहुत खुप्शुरत दिख रही है तो जब हम पहनेंगे तो बिल्कुल ऐसे ही दिखेगी और बहुत झाल झाल झाल